मतुरा नगर के समीब वर्ती गाउं फैंचरी की प्रधान रजनी चौधरी द्वारा ग्राम पंचायत के खातों की जानकारी की गई जिसमें पता चला कि कोरोना काल में जिस वक्त गाउं की प्रशासक सचिव नीरत चौधरी ने बैंक खाते से 13 लाक रुपे से अधिक की राशी गाउं के विकास के लिए निकाली थी लेकिन जब उन विकास कारें का मिलान किया गया तो धरातल पर विकास कारे नजर नहीं आए इस संबंद में ग्राम प्रधान दोरा इसकी शिकायत मुख्य विकास अधिकारी से की गई मुख्य विकास अधिकारी ने इसकी जांच डीपी आरो किरन चौधरी को सौपी जिस पर किरन चौधरी ने मौके पर जाकर ही जांच करना प्रारंब कर दिया DPRO के पहुँचते ही गाउं में हलचल मच गई वहीं मौके पर ग्राम सचिव को भी बुलाया गया जिन पर ग्रामीडों ने गंभीर आरोप लगाए वहीं दूसरी और ग्राम सचिव नीरज ने प्रधान पती पर कई गंभीर आरोप लगाते हुए मौके पर पुलिस बुला ली लेकिन पुलिस ने ऐसा कोई भी मामला नहीं पाया और पुलिस जुटा मामला पाकर वापस चली गई इस संबंद में फोन पर होई बातचीत में डिपी आरो किरन चौधरी ने कहा कि मामले की जाँच कंभीरता से की जा रही है जो भी इसमें दोशी होगा उसे बक्षा नहीं जाएगा फिलहाल में अपनी जाँच करके उच अधिकारियों को प्रेशित करेंगे विदित रहे कि इसे पूर्व भी एक अन्य गाउं के प्रधान द्वारा ग्राम सचिव नीरज पर आरोप लगाते हुए अपने गाउं में तेनात ना करने का प्रार्थना पत्र भी डिपी आरो का रेले को सौपा है अब देखना होगा कि इस मामले में कहां तक कार्रवा ही हो पाती है ग्राम में चेक किया और देखा कि क्या वास्ता में विकास कार हुए हैं। ग्रामीं और ने अपनी शिकायत भी धरज कराई। देखना ये भी होगा कि बास्तम में वो काम सत्तापित होते हैं या फिर जांच के दारे में लगातार चले आते हैं अभी बहुत कुछ कहना संभव नहीं है लेकि इतना तैह है कि जो नहे ग्राम के प्रधान चुन कर आए हैं वो फूंक फूंक कर कदम रख रहे हैं क्योंकि उ साथी राय सोलंकी के साथ रवी आदव